Hello and welcome back everyone, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं Testy Codeiz channel. So guys, ये हमारे ecommerce application का एटीन्थ पार्ट है, ठीक है। और इस एटीन्थ पार्ट में हम आज कवर करने वाले हैं Admin Dashboard पे। काफ़ी लोगों के अंदर क्यूरियोसिटी होगी कि Admin Dashboard किस टाइप का बनेगा, कैसा दिखेगा। तो मैं पहले आपको बता दूं, मतलब पहले आपसे के साथ डिस्क्लोज कर दूं कि Admin Dashboard में आप लोग जान लो कि यूज़र की इन्फॉर्मेशन दिखेगी और प्रोडक्ट्स की इन्फॉर्मेशन दिखेंगी <clears throat> लेकिन बहुत ज़्यादा फैंसी नहीं बन पाएगा। लेकिन हाँ, कोशिश करूँगा कि अच्छा से अच्छा इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचे, जिससे कि आप और अच्छे तरीके से बिल्ड करके आप कोई अच्छा एप्लीकेशन बना सको, ठीक है। बेस मतलब मेन मोटिव है मेरा कि आपको बेसिक सारी चीज़ें क्लियर करा दूँ कि Admin Dashboard बनता कैसे। और हाँ, मैं एक बार आपको रिकॉल करा दूँ, पिछले वीडियो में मैंने कवर किया था कि Angular लॉगिन कैसे होता है, ठीक है। Angular का पहले Service देखा था, फिर टी एस पार्ट देखा था, फिर लॉगिन पैनल देखा था। अब लॉगिन पेज पे यूज़र आईडी पासवर्ड डाल के आप हिट करते हो तो आपका यूज़र लॉगिन हो जाता है, ठीक है। पिछले वीडियो हमने कवर किया था, तो उसको एक बार रिकॉल करते हैं फटाफट से। तो यहाँ पर आते हैं और हम यहाँ पे यूआरएल देते हैं एडमिन लॉगिन, ठीक है। चलो Admin Dashboard पे क्लिक कर देते हैं, खुलेगा तो एडमिन लॉगिन ही, ठीक है। अब आ गया admin login panel as you can see. और यहाँ पे मैं हाइड करने वाला हूँ एडमिन की detail, admin at the rate Gmail dot com, and यहाँ पर मैं देता हूँ one two three four five six. Credential तो यही है मेरा, लॉगिन होना चाहिए। वाह, लॉगिन हो गया। अब हम रिडायरेक्ट हो गए Admin Dashboard पे, ठीक है। एक बार लॉग आउट करते हैं। लॉग आउट करने पे मैं कहीं और रिडायरेक्ट हो रहा था, रिडायरेक्ट किया तो लॉगिन पे ही आया हूँ। बेसिकली ये चीज़ जो फंक्शनलिटी थी, जो आ, मैं लॉग आउट करता था तो कहीं और रिडायरेक्ट होता था, किसी और पे रिडायरेक्ट हो जाता था। उसकी प्रॉब्लम ये थी कि जो हमने यहाँ पे सर्विसेज बनाए रखा था, आपको एक बार बता दूँ, आप लोग ध्यान देना, एक भी वीडियो का एक भी अगर पाँच सेकंड भी मिस करोगे तो आपकी प्रॉब्लम है, आप कहीं दूसरे जगह पहुँच जाओगे और आप बिल्कुल से उस बग्स को सॉल्व नहीं कर पाओगे, ठीक है। अगर आप बिगिनर हो तो, अगर आप एक्सपर्ट हो तो आप सॉल्व कर सकते हो, मुझे पता है। आप मीडिएटर लेवल के प्रोग्रामर हो तो भी आप सॉल्व कर लोगे, लेकिन अगर आप बिगिनर हो तो आपको एक एक लाइन, एक एक चीज़ समझना पड़ेगा, जो मैं बताता चल रहा हूँ उसको पूरा सुनना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, तब आपको आएगा, क्योंकि ये प्रैक्टिस वीडियो होता है, ठीक है। और प्रैक्टिस वीडियो कभी मिस नहीं करनी चाहिए। प्रैक्टिस वीडियो में एक एक सेकंड में बहुत बड़ी बड़ी इन्फॉर्मेशन छुपी होती है। तो प्लीज़ अगर आप बिगिनर हैं तो आप वीडियो को अच्छे से देखो, सुकून से देखो, ठीक है। एक वीडियो देखो दिन में, लेकिन विथ प्रैक्टिस के साथ, और एक एक चीज़ वर्ड सुन के तब देखो, ठीक है। तो यहाँ पे हमने जो हमने ऑथ Service बनाया था, यहाँ पे हमने यू आर एल ट्री वगैरह काफ़ी चीज़ें इंसर्ट हो गया होगा आप में, आर एक्स जे एस वगैरह होगा, तो आप उसको रिमूव कर दो, ठीक है, वो कुछ भी चीज़ें हैं नहीं। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा फिर, जो अननेसेसरी चीज़ें थी उसको हटा दिया था, बाकी कुछ चेंजेस नहीं किया, आप चाहो तो देख सकते हो, ठीक है। सारे के सारे कोड वैसे के वैसे ही हैं, कुछ भी हमने चेंजेस नहीं किया, जैसे मैंने आपसे बताया था वैसे के वैसे यहाँ पे सारे कोड लिखे हुए हैं, ठीक है। तो अब हम इससे हम आते हैं बाहर और अब आते हैं अपने हम Admin Dashboard पे। तो ये रहा हमारा Admin Dashboard बेसिकली, और इस डैशबोर्ड पे हम वर्क करने वाले हैं। और इस डैशबोर्ड पे हम वर्क करेंगे, पहले टाइप स्क्रिप्ट का कोड लिखेंगे, फिर उसके बाद हम लिखेंगे एच टी एम एल का कोड, ठीक है। तो एक वीडियो में टाइप स्क्रिप्ट कोड, एक वीडियो में एच टी एम एल कोड। तो चलो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे मैं इम्प्लीमेंट ऑन इनिट करने वाला हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ लेता हूँ इम्प्लीमेंट ऑन इनिट, ओके। और यहाँ पे मैं कंस्ट्रक्टर एक ले लेता हूँ और साथ ही साथ यहाँ पर मैं ले लेता हूँ एन जी ऑन इनिट, ठीक है। नाउ अब यहाँ पे मैं कुछ वेरिएबल स्टोर करूँगा, लाइक यूजर यूजर डैशबोर्ड डेटा के लिए, टोटल यूज़र के लिए, एडमिन यूज़र कितने हैं, सेलर यूज़र कितने हैं, बायर यूज़र कितने हैं, ठीक है। इसी तरीके से प्रोडक्ट के लिए भी करूँगा। तो चलो सारे, सारे वेरिएबल्स बना लेते हैं फटाफट। तो सबसे पहले हमारे पास एक इन्फॉर्मेशन होती है यूज़र डेटा कि यूज़र डैशबोर्ड डेटा क्या है, ठीक है। तो मैं यूज़र के डैशबोर्ड डैशबोर्ड डेटा चाहिए तो यहाँ पर लिख देता हूँ डैशबोर्ड, डैशबोर्ड अंडरस्कोर डेटा, ठीक है। एक ये वेरिएबल मैं ले लेता हूँ, इसके बेसिकली बता देता हूँ कि भैया ये एनी टाइप का है, ओके। नाउ उसके बाद मैं एक लूँगा टोटल यूज़र कितने हैं, एटलीस्ट ये तो पता हो ना टोटल यूज़र कितने हैं। इसको मैं लेता हूँ नंबर टाइप का और इनिशियली इसकी वैल्यू ज़ीरो रखता हूँ। बिल्कुल सेम इसी तरीके से यहाँ पे एडमिन यूज़र भी कितने हो सकते हैं, मल्टीपल एडमिन हो सकते हैं, तो मैं यहाँ दे देता हूँ admin user is equal colon number is equal to zero, ठीक है। और सेलर, सेलर अंडरस्कोर यूज़र, जो सेलर यूज़र होगा इसको भी मैं इनिशियली ज़ीरो डिफाइन कर देता हूँ। और लास्ट बचा बायर अंडरस्कोर यूज़र, तो ये जो बायर यूज़र होगा ये भी हमारा कैसा होगा, नंबर टाइप का और इनिशियली ज़ीरो वैल्यू होगी, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा यूज़र, नम, एडमिन, सेलर और बायर। अब हमारे पास बचा प्रोडक्ट से रिलेटेड डेटा, ठीक है। तो सबसे पहले सेम वैसे ही प्रोडक्ट, Product dashboard data colon any type का, ठीक। अब यहाँ पे टोटल प्रोडक्ट कितने हैं, टोटल प्रोडक्ट कितने हैं, नंबर टाइप का होगा, ये होगा इज इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है। और हमारे पास पब्लिश प्रोडक्ट कितने हैं, पब्लिश प्रोडक्ट नंबर टाइप का, ये भी ज़ीरो रखता हूँ। और उसके बाद यहाँ पर इनएक्टिव प्रोडक्ट कितने हैं, बिल्कुल इसी तरीके से हम यहाँ पे ड्राफ्ट प्रोडक्ट, ड्राफ्ट डार्फ लिख दिया, ड्राफ्ट प्रोडक्ट, ओके। नाउ हमारे पास सारे वेरिएबल्स इकट्ठे हो गए। मैंने, मुझे इतने वेरिएबल पर अपने डैशबोर्ड पे काम करना है अभी के लिए। हो सकता है इनिशियली फर्दर रिक्वायरमेंट के हिसाब से बाद में मैं और बढ़ा दूँ, लेकिन अभी तो मुझे इतने की रिक्वायरमेंट है ही है, ठीक है। ओके, नाउ अब हम कंस्ट्रक्टर के अंदर कुछ सर्विसेज वगैरह इंजेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले as you know very well private property के साथ हम यूज़ करेंगे राउटर को, because router is the most important router. Okay, now again हम एक और Service इंजेक्ट करेंगे, आप लोग जानते हो वो है एडमिन Service, ठीक है। मैं यहाँ लिख देता हूँ admin service colon admin service, ठीक है। और एडमिन Service आप जानते हो हमारे सर्विसेज के अंदर एडमिन Service है। अभी मैंने पिछले दो वीडियो पहले बताया था, अगर आपने नहीं देखा तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा लिंक और आई बटन पे भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा ये दोनों चीज़ डन हो गए। अब हम बनाते हैं मेथड। मेथड सबसे पहले तो किसके लिए हम बनाएंगे, यूज़र डैशबोर्ड के लिए बना लेते हैं, ठीक है। हाँ, यूज़र डैशबोर्ड के लिए पहले बना लेते हैं, फिर प्रोडक्ट डैशबोर्ड के लिए, और उसके बाद हम आगे काम करते हैं। तो हम अपने इस मेथड के बाहर आते हैं और यहाँ लिखते हैं यूज़र डैशबोर्ड, और इस यूज़र डैशबोर्ड में हमें बहुत कुछ नहीं करना, simply this dot router dot navigate by URL, navigate by URL, और इसके थ्रू हमें कहाँ रिडायरेक्ट करा देना है, forward slash admin forward slash user पे। एंड सेम बिल्कुल इसी तरीके से हम यहाँ पर प्रोडक्ट डैशबोर्ड, प्रोडक्ट डैशबोर्ड पे क्या होगा हमारा, this dot user sorry router dot navigate by URL, और यहाँ पे भी हम बिल्कुल वैसे ही करेंगे एडमिन फॉरवर्ड स्लैश प्रोडक्ट। ठीक है, बस ये दो चीज़ हमारा यहाँ पे डन हो जाएगा। अब इसको हमें यूज़ कैसे करना है, यूज़ बिल्कुल आसान है। इसको अब अभी <laughs> मैं जब आगे मेथड बनाऊंगा ना तो उसमें आप समझ जाओगे कि इसका यूज़ कहाँ पे होने वाला है, कैसे होने वाला है। ओके, नाउ अब हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे सबसे पहले एडमिन यूज़र डैशबोर्ड डेटा देखते हैं। तो मैं लिखता हूँ admin user dashboard data. Okay, now अब यहाँ पे हम फायर करेंगे service, this dot admin service dot user data dashboard, और इस यूज़र डेटा डैशबोर्ड को हम कर लेंगे सब्सक्राइब। और सब्सक्राइब करने के बाद क्या करेंगे, हम डेटा नाम के वेरिएबल में डेटा सारा निकाल लेंगे with the help of arrow back function. और उसके बाद ये सारा डेटा कहाँ रखेंगे, this dot user dashboard data में। ये हमारा वेरिएबल है, इसके अंदर हमने क्या करना है, अपने डेटा की वैल्यू को पास कर देना है। उसके बाद अब यहाँ पे हम एक फॉर लूप लगाएंगे। फॉर लूप लगाएंगे कैसे, लेट यूज़र, ठीक है, let user in this dot user dashboard data, और इसके अंदर हम एक कंडीशन लिखेंगे, इफ़, अगर, अगर this dot user dashboard data के अंदर जो यूज़र है उसका रोल जो है dot role is equal equal to admin है, ठीक है। अगर उसका रोल एडमिन है तो उस केस में करना ये है plus plus this dot admin user में ऐड करता जाए, ठीक है। अगर पहले देखो, पहली चीज़ तो हम पूरा का पूरा जो ऐड, ऐड Service के अंदर गए यूज़र डैशबोर्ड डेटा सब पूरा पूरा डेटा उठा के लाए और इस एरे में रख लिया। हमने एक एनी टाइप का वेरिएबल बनाया, एनी टाइप मतलब एक एरे टाइप का ही वेरिएबल है, ठीक है। अब ये क्या करेगा कि यहाँ पे एक फॉर लूप लगा रहा हूँ, let user in this dot इस, मतलब एक यूज़, यूज़र नाम का वेरिएबल लिया और उसके अंदर मतलब इस पूरे पूरे लूप में हमारा जो ये हमारा पूरा का एरे होगा, इस एरे का पूरा पूरा डेटा चेक करेगा एरे वाइज और इस यूज़र का, ठीक है। इस यूज़र के अंदर अगर रोल हमारा एडमिन है तो क्या करेगा, एडमिन में प्लस प्लस कर देगा, मतलब हमारा बाय डिफ़ॉल्ट ज़ीरो है तो अगर वन मिलेगा तो प्लस प्लस करेगा, एक दो तीन चार ऐड करता रहेगा, ये हमारे लूप के अंदर होता रहेगा, ठीक है। बिल्कुल इसी तरीके से अब हम देंगे एल सिफ, एल सिफ अगर <clears throat> this dot user dashboard data के अंदर जो यूज़र है उसका रोल इक्वल इक्वल सेलर है मान लो, तो क्या करना है, फिर इसको प्लस प्लस करना है, दिस डॉट सेलर यूज़र को प्लस प्लस कर देना है, ठीक है। बिल्कुल इसी तरीके से else if this dot user dashboard data के अंदर जो यूज़र एरे यूज़र की है उसका role is equal equal to buyer है, तो क्या करना है, plus plus this dot buyer user को मैं ऐड कर देना है। समझ गए। अब जब ये सारी चीज़ हो जाए, ठीक है, ये सारी चीज़ हो जाएगी तो उसके बाद आपको करना क्या है, इन सभी को plus plus this dot total user में ऐड करा देना, ठीक है। इन सारे के सारों को टोटल यूज़र में ऐड कराना है। उसके बाद यहाँ पर हम एक एरर कॉल कराएंगे। मान लो कोई किसी कारण से एरर आ रहा है तो एक कॉल बैक करा लेते हैं एरर।
Console dot log my error में हम एरर पास करेंगे, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर सीन ये है, एक सेकेंड, ये एरर क्यों आ रहा है भाई, एरर तो आना ही नहीं चाहिए। अरे ये गलत जगह हमने प्लेस कर दिया, ये यहाँ पर प्लेस होगा, ठीक है, समझ गए, क्योंकि ये तो हमारा फॉर लूप का मतलब एरर था, उसके बाहर हम नहीं, हम इस जो हमारा कॉल बैक होता है इस पे हम एरर को कॉल कराते हैं, ठीक है। तो ये हमारा कॉल बैक माई एरर को फेच करेगा। पहली चीज़ ये हमारा इतना डन हो गया, ठीक है। अब बिल्कुल इसी तरीके से क्या करेंगे, अपने प्रोडक्ट से लिए, लिए करेंगे। प्रोडक्ट के लिए मेथड हम जो बनाए हैं उस पर हम देखेंगे बिल्कुल इसी तरीके से। चलो अब हम आते हैं नेक्स्ट मेथड की तरफ और यहाँ देखते हैं एडमिन प्रोडक्ट डैशबोर्ड, ठीक है। और यहाँ पर वैसे ही बिल्कुल this dot admin service dot get, sorry get नहीं, यहाँ पे हमने बनाया था प्रोडक्ट डैशबोर्ड डेटा, ठीक है, प्रोडक्ट डैशबोर्ड डेटा। और इसको भी मैं करूँगा सब्सक्राइब, और सब्सक्राइब करने के बाद डेटा में वेरिएबल लूँगा और यहाँ पे कहाँ रखूँगा, this dot, this dot product dashboard data के अंदर रख दूँगा इस डेटा को, ठीक है। अब बिल्कुल जैसे उसमें किया वैसे ही बिल्कुल सेम टू सेम यहाँ भी करने वाला हूँ। मैंने एक फॉर लूप लिया और एक वेरिएबल लिया स्टेटस नाम से, जो कि स्टेटस हमारे सारे प्रोडक्ट में है, ठीक है। Status in this dot product dashboard data. अब इसके अंदर हम करेंगे फिर से if else, if this dot product dashboard data के अंदर स्टेटस, स्टेटस डॉट स्टेटस, ठीक है, अगर स्टेटस के अंदर स्टेटस जो है वो पब्लिश है, ठीक है, समझना बिल्कुल वही उसी तरीके उसी फॉर्मूले पे मैं पूरा कर रहा हूँ, पब्लिश है, तो हम क्या करेंगे, सिंपल है, प्लस प्लस करेंगे दिस डॉट पब्लिश प्रोडक्ट को, ठीक है। अदरवाइज एल्स इफ करेंगे, दूसरा कंडीशन देखेंगे, सेम वैसे ही this dot product dashboard data का स्टेटस की जो है उसके अंदर जो स्टेटस है अगर वो हमारा इनएक्टिव है तो हम इनएक्टिव यूज़र को प्लस प्लस करेंगे दिस डॉट इनएक्टिव प्रोडक्ट को, ठीक है। अब बिल्कुल इसी तरीके से फिर से एल्स इफ करेंगे और इस एल्स इफ में देखेंगे ड्रॉप्ड के लिए, तो यहाँ पे this dot product dashboard data dot status key dot status is equal equal draft तो नहीं है, ठीक है। अगर ड्राफ्ट है तो उस केस में हम क्या करेंगे, plus plus this dot draft product, okay. और अगर नहीं है तो इन सब से बाहर आपको करना ये है plus plus this dot total product, ठीक है। ये हो गया हमारा दो का दोनों मेथड बनके तैयार हो गया। और आपको यहाँ पे कॉल बैक कराना है किस पे, error console dot log my error comma error, ठीक है, दैट्स इट। अब हमारे पास दोनों मेथड बन गया। अब इनको करना ये है कि आपको सिंपली अपने जो एन जी ऑन इनिट है उस पर कॉल कराना है दोनों मेथड को। पहले तो इसको कॉल करा लेना है, मैं सिंपली कॉपी करता हूँ और दिस डॉट एडमिन प्रोडक्ट और बिल्कुल इसी तरीके से this dot admin user dashboard data, ठीक है। दोनों मेथड को हमने यहाँ पे कॉल करा लिया, इसको फॉर्मेट कर ले रहा हूँ। और अब इसका थोड़ा सा मुझे आपको आउटपुट दिखाने का मन है, ठीक है। कैसे, अब उसके लिए थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, बस थोड़ा सा। करना ये है कि जैसे लेट सपोज हमारे पास ये डेटा आ गया तो इन पे कंसोल करा लेना है। तो मैं लिखता हूँ console dot log this dot user dashboard यूज़र डैशबोर्ड डेटा, और बिल्कुल इसी तरीके से प्रोडक्ट के लिए भी आपको कंसोल करा लेना है। तो आपको क्या मिल जाएगा, आंसर मिल जाएगा कि वाकई में डेटा आ भी रहा है कि नहीं। This dot product dashboard data save करा दिया। सेव करा के अब मैं आपको कंसोल पे दिखाऊंगा डेटा आपको मिलता है कि नहीं। ये रहा हमारा कंसोल, ठीक है। एडमिन लॉगिन कर रहा हूँ मैं, admin at the rate Gmail dot com one two three four five six, ठीक है। मैंने लॉगिन करा। अब आप देख सकते हो यहाँ पे दिख रहा है Admin Dashboard कंपोनेंट 60 और 41 लाइन नंबर प्रिंट किया। एक में हमारे पास 13 डेटा है, देख सकते हो ये प्रोडक्ट का डेटा आ गया, ऑल प्रोडक्ट का डेटा सारी चीज़ आ गया, और इसके अंदर स्टेटस की भी है। और एक जो यूज़र वाले के अंदर हमारे पास कितना है, 3 डेटा है, ठीक है। 3 यूज़र है, एक एडमिन है, एक सेलर है और एक बायर है, ठीक है। तो समझ गए। अब इसको हम डैशबोर्ड पर रिप्रेजेंट कराने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, keep practice, keep coding. कोई डाउट हो तो कमेंट जरूर करें और अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखें। वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें अच्छे अच्छे। मिलते हैं नए वीडियो में। Bye bye, take care.